कुछ रेसिपीज़ का टेस्ट ज़बान से जाता ही नहीं है। जितनी दफ़ा भी खाओ ना, उतनी ही टेस्टी लगती हैं और बच्चे बड़े सभी की फेवरेट होती हैं। तो हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसी कौन सी रेसिपी के बारे में बात कर रही हूँ जिसका टेस्ट ज़बान से ज़्यादा ही नहीं है। इस रेसिपी को आप बखूबी जानते हैं और पहचानते भी होंगे। यह है दिल्ली की मशहूर chicken nahari की रेसिपि, जिसका टेस्ट तो लाजवाब होता ही है, लेकिन ये बनती बहुत ही आसानी के साथ है। तो आज हम बनाएंगे इसे अपने अंदाज में बहुत ही आसानी के साथ, जिसे हर कोई बना सकता है बहुत ही ईजीली। तो जब हम इस रेसिपी को बहुत ही आसानी के साथ बना रहे हैं तो इसमें कुछ ना कुछ तो ट्रिक्स होंगे ना, तो इसलिए रेसिपी को पूरा देखिएगा ताकि कोई भी पार्ट आपका मिस ना हो जाए। तो मेरी इस आसान सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस रेसिपी का फुल मज़ा ले सकें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इस रेसिपी को फुल एंजॉय कर सकें। चलिए तो बातें हो गई बहुत, अब फटाफट से हम अपनी इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बनाना। अब मैं आपको पहले बता दूं कि इस रेसिपी में तेल की रिक्वायरमेंट थोड़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा अगर आपका तेल नहीं डला हुआ होगा ना तो रेसिपी अच्छी नहीं लगेगी। तो सबसे पहले हम तेल ऐड करेंगे कुकर के अंदर तकरीबन चार से पाँच बड़े चम्मच, और उसे पूरी तरीके से पहले गर्म कर लेंगे। और जैसे ही तेल हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा, हम कुकर में ऐड करेंगे chicken को। Chicken यहाँ पर मैंने एक किलो के करीब लिया है और उसे पहले अच्छी तरीके से तीन से चार पानी से धो लिया था, ताकि इसका जितना भी बेसान पानी हो ना वो पहले रिमूव हो जाए, और जो बाकी की बची कुची जो कसर होगी बेसान की वो हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे तेल में। और तेल में जब हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे सारी कसर निकल जाएगी। हम फ्राई करने के टाइम पे इसके अंदर नमक ऐड करेंगे, तकरीबन दो चम्मच के करीब यहाँ पर नमक हमें ऐड कर लेना है स्टार्टिंग में ही, ताकि हमारा जो नमक का फ्लेवर है ना वो पूरे chicken के अंदर प्रॉपर तरीके से आए। हमें इसको इतना फ्राई करना है ना कि इसके अंदर थोड़ा रेडिश कलर सा आ जाए। और जैसे ही chicken हमारा फ्राई हो जाएगा और इसके अंदर से हल्का सा रेडिश कलर आ जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ी चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट को। अब हमारे अदरक लहसुन की पेस्ट की भी रॉ स्मेल पहले हम निकालेंगे और उसके बाद ही हम इसके अंदर कुछ भी ऐड करेंगे। तो जब तक हमारा chicken फ्राई हो रहा है, चूँकि हम बना रहे हैं इसको बहुत ही आसानी के साथ, तो आज हम लेंगे readymade masala. यहाँ पर मैंने एक डब्बा nahari का मसाला लिया है। इसमें रिक्वायरमेंट लिखी हुई होती है कि एक किलो गोश्त के हिसाब से ये मसाला होता है। मार्केट में ये इजीली हर जगह अवेलेबल होता है, आप किसी भी ब्रांड का nahari का मसाला ले सकते हैं। लेकिन अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो मैं कहूँगी कि आप पहले आधा ही पैकेट यूज़ करके देखें, क्योंकि आधा ही पैकेट बहुत इनफ होता है एक किलो गोश्त के हिसाब से, क्योंकि ये बहुत ही तीखा होता है। तो जो ज़्यादा तीखा खाते हैं वो तो एक पैकेट पूरा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो ज़रा कम तीखा खाते हैं ना, जिनके घर में छोटे बच्चे हों, तो वो थोड़ा आधा ही पैकेट को पानी के साथ इसका एक पेस्ट बना के रख लें। चूँकि हमारे घर में भी काफ़ी कम तीखा खाया जाता है तो मैं भी आधे ही पैकेट का पेस्ट बनाऊंगी पानी के साथ और इसे पहले से ही साइड करके रख लूँगी बनाने के बाद। अब देखिए यहाँ पर हमारा chicken प्रॉपर तरीके से भुन चुका है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं बिल्कुल चेंज हो चुका है। लेकिन अभी इसके अंदर रेड स्पॉट नहीं आए हैं तो मैं अभी इसको थोड़ी देर के लिए और फ्राई करूँगी, क्योंकि आप जितना अच्छा Chicken को फ्राई करेंगे ना, उतनी ही अच्छी आपकी लाजवाब से Chicken की nahari की रेसिपी तैयार होगी। इस प्रोसेस को करने में थोड़ा तो टाइम लगता है, लेकिन अगर आपको बेहतरीन सा रिजल्ट चाहिए तो थोड़ा सा पेशेंस रखना ही पड़ेगा और थोड़े से पेशेंस के बाद ही आप देखेंगे रिजल्ट आपके सामने होगा। Chicken के ऊपर प्रॉपर तरीके से रेड कलर के स्पॉट्स आ जाएंगे और ज़बरदस्त सी इसकी खुशबू अभी से ही आने लगेगी। ये देखिए, मैंने कहा था ना रेडिश स्पॉट्स आने लगेंगे। बिल्कुल रेड स्पॉट्स आ चुके हैं हमारे Chicken के ऊपर। अब यहाँ पर हमारे Chicken को पूरी तरीके से फ्राई करने का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। हम यहाँ पर वो पेस्ट ऐड कर देंगे जो हमने बना के रखा है मसाले का। मसालों को हम पहले से भिगो के इसलिए रखते हैं ताकि हमारे जो मसाले हैं ना वो प्रॉपर तरीके से भीग जाए और उसके बाद ना इसका टेस्ट डबल हो जाता है। तो अब सारे मसालों को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के साथ साथ हम तकरीबन दो से तीन मिनट तक इसकी अच्छी सी भुनाई करेंगे। क्या होगा इससे मसाले भी प्रॉपर तरीके से भुनने लगेंगे और ज़बरदस्त से इसकी खुशबू आने लगेगी। और जैसे ही मसाला पूरी प्रॉपर तरीके से भुन जाएगा ना तो ये नीचे से लगने लगेगा। बस इस इस स्टेज पे हमें क्या करना है, आधा कप बॉईल वाटर यहाँ पर ऐड करना है। आधा कप बॉयल वाटर ऐड करने के बाद हम कुकर के लिड को डायरेक्टली बंद करेंगे और एक सीटी आते ही गैस की फ्लेम को फ़ौरन बंद कर देंगे और कुकर के लिड को तब तक ओपन नहीं करेंगे जब तक इसकी गैस ऑटोमेटिकली रिलीज़ ना हो जाए। चलिए तो हम यहाँ पर कुकर को बंद कर देंगे और एक सीटी आते ही गैस की फ्लेम को भी फ़ौरन बंद कर देंगे। इधर हमारा Chicken बन रहा है, हम अपने थोड़े बाकी के बचे हुए काम कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच लिए हैं बेसन। बेसन तो अमूमन सभी के घर में होता है। अगर आपके पास घर में बेसन अवेलेबल नहीं हो तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसकी जगह पर दो बड़े चम्मच आटे का यूज़ कर सकते हैं। अब हम इस बेसन को मीडियम आंच के ऊपर प्रॉपरली भूनेंगे जब तक इसमें से प्यारी सी खुशबू ना आने लगे। हमने ना यहाँ पर घी डाला है, कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है और हमें इसे रोस्ट करना है मीडियम आंच के ऊपर। अगर हम इसे तेज़ आंच के ऊपर रोस्ट करेंगे ना तो ये फ़ौरन ही जलने लगेगा। तो ख्याल रहे कि हम इसे मीडियम आंच के ऊपर थोड़ा सा टाइम दे करके अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। बहुत ही जल्दी ये रोस्ट रोस्ट भी हो जाता है। और जैसे ही इसमें से बड़ी ही प्यारी सी खुशबू आने लगेगी ना, जिस चम्मच से हमने बेसन लिया था उसी चम्मच से हम नाप करके इसके अंदर ऐड करेंगे दही को। दही को ऐड करने के टाइम पे हमें इस बात का ख्याल रखना है कि दही हमारी बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए, खट्टी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो हमें यहाँ पर एक काम और करना था कि जैसे ही हमारी बेसन भून जाएगा ना, वैसे ही हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद दही ऐड करने से पहले। और दही के साथ साथ हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे और फिर दही और पानी और हम बेसन को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। एक अच्छी सी स्लेरी बना करके इसके तैयार कर लेंगे। और इसकी स्लेरी बनाने के टाइम पे हमें इस बात का ख्याल रखना है कि इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स ना रहें। और अगर आपके लम्स थोड़े बहुत बच भी जाते हैं ना तो इसका भी हमारे पास आगे इलाज है। अगर आप वो प्रोसेस करते हैं तो बिल्कुल आपकी लम्स फ्री ये बैटर तैयार होगा, यानी स्लेरी तैयार हो जाएगी। चलिए तो अब यहाँ पर हमारे बेसन और दही की स्लेरी पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है। हम कुकर को खोल करके यहाँ पर चेक करेंगे Chicken को।
Chicken को हम प्रॉपरली पहले मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। ये देखिए, Chicken हमारा बिल्कुल भी चूर नहीं हुआ है क्योंकि हमने सिर्फ और सिर्फ एक सीटी लगाई थी और फ़ौरन ही गैस को बंद कर दिया था, इसलिए हमने यहाँ पर सिर्फ एक सीटी लगाई थी। अब हम लेंगे एक स्ट्रेनर और स्ट्रेनर को रख देंगे डायरेक्टली कुकर के ऊपर। और जो अब हमने बेसन और दही की स्लेरी बनाई है ना, वो हम इसके अंदर से स्ट्रेन करते हुए कुकर में ऐड करेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी जितने भी लम्स होंगे ना, वो सारे के सारे यहीं पर रिमूव हो जाएंगे और हमारी जो स्लेरी होगी बिल्कुल स्मूथ सी हमारे कुकर में ऐड होती चली जाएगी। मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था ना कि अगर हम जल्दी खाना बनाते हैं तो उसके अंदर थोड़े बहुत टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं, अगर उसको फॉलो करते हैं ना तो recipe बिल्कुल परफेक्ट बनती है। यहाँ पर देखिए, ये इतने सारे लम्स थे ना, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हमें इसको रिमूव कर देना है। अगर हम इसको डायरेक्टली ऐड कर देते हैं ना कुकर के अंदर, तो आपकी nahari के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लम्स आते हैं जो आपको खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगते। तो इसको हमें बस रिमूव करना होता है। अब देखिए, बिल्कुल थोड़े से जो लम्स बचे हैं ना, उसके अंदर हम क्या करेंगे, थोड़ा पानी ऐड करके इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ना, तो ये बिल्कुल सारे के सारे रिमूव हो जाएंगे। और जो लास्ट में ज़रा से बचेंगे ना लम्स, उनको हम साइड करके रिमूव कर देंगे। चलिए, तो हमने सारी स्लेरी को ऐड कर लिया है प्रॉपर तरीके से लम्स फ्री। अभी तक हमारी गैस की फ्लेम बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बंद थी। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और गैस की फ्लेम को ऑन करने के बाद हम सबसे पहले सारी स्लेरी को प्रॉपर तरीके से मिक्स करेंगे। अब चूँकि स्लेरी हमारी बिल्कुल लम्स फ्री है, तो अब हम जब इनको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ना, प्रॉपर तरीके से इसमें बाइंडिंग आएगी, बिल्कुल भी आपके एक ज़रा सा लम्स का टुकड़ा भी नहीं रहेगा। हमने चूँकि इसके अंदर पानी ऐड करा था लास्ट में स्लेरी को फाइन सा बनाने के लिए, उतना पानी इनफ है। अगर लेकिन आपको थोड़ी सी लिक्विड ही चाहिए इसकी ग्रेवी, तो आप अपने हिसाब से पानी को एडजस्ट कर सकते हैं। क्योंकि हमने इसके अंदर बेसन ऐड करा है तो ये थोड़ी देर में ही गाढ़ी होने लगेगी। ख्याल इतना रखना है कि अभी हम इसको हाई फ्लेम के ऊपर पहले बॉयल आने देंगे। कुकर के अंदर जैसे ही हमारे बॉयल आने लगेगा ना, हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बिल्कुल सिम कर देंगे और सिम करने के बाद ऊपर से लिड को कवर करेंगे। हमें लिड को सिर्फ कवर करना है, लॉक नहीं करना है, इस चीज़ का ख्याल रखना है। जैसे ही हम ऊपर से लिड को कवर करेंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल सिम कर देंगे, इससे क्या होगा कि हमारे जो तेल है ना, वो सारा सरफेस पे आ जाएगा और धीरे धीरे हमारा बेसन जो होगा ना, वो गाढ़ा होता चला जाएगा। तकरीबन हमें सिम आंच के ऊपर इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। आप 15 मिनट के बाद चेक करके देख सकते हैं, बहुत ही लाजवाब सी बिल्कुल nahari आपकी रेडी हो जाएगी। ये देखिए, प्रॉपर तरीके से ये बिल्कुल पक करके तैयार हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को फ़ौरन बंद कर देंगे और इस लाजवाब सी nahari के साथ आप चाहें तो रुमाली बना सकते हैं, चपाती बना सकते हैं, पराठे, नान, कुछ भी इसके साथ सर्व करें ना, लाजवाब सा आपको authentic फ्लेवर देगा और आपके दावतों की महफिल की शान बन जाएगी ये recipe. चलिए, तो इस ज़बरदस्त सी nahari की recipe में मैंने आपको बिल्कुल बाल से बारीक बातें बताई हैं। अगर आपने पूरे तरीके से इस टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करा ना, तो आप भी घर में अपने लाजवाब से इस recipe को फ़ौरन तैयार कर सकते हैं।
एक बार आपको बनाने की देरी है, अगर आपने एक बार बना लिया ना, आप भी इसके ज़बरदस्त से फ़ैन हो जाएंगे और आपके घर में सारे ही लोग इस recipe के पूरे तरीके से फ़ैन हो जाएंगे, इतनी तो मेरी गारंटी है। चलिए भाई, अब हमारी recipe तो हो गई है प्रॉपर तरीके से तैयार। हम चले इसको सर्व करने। आप कब बना रहे हैं ये मुझे ज़रूर बताइएगा और बनाने के बाद मुझे अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Recipe पसंद आ जाए तो इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स से भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस recipe का फुल मज़ा ले सकें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इस recipe को फुल एंजॉय कर सकें। और इसको सर्व करने के लिए अदरक की जूलियंस, हरा धनिया, हरी मिर्च और तली हुई प्याज का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, इससे आपकी recipe के अंदर चार चांद लग जाएंगे। और साथ में नींबू को भी ज़रूर सर्व कीजिएगा, बिना नींबू के nahari का मज़ा क्या। चलिए, तो अगर आपको मेरी ये दिल्ली की फेमस chicken की nahari की recipe पसंद आ गई हो तो मेरी वीडियो कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में आप तक पहुंच सके। चलिए, तो अपनी दोस्त को दीजिए अब इजाज़त, फिर इंशाल्लाह नई नई वीडियोस और नई नई आसान सी रेसिपीज़ के साथ आपसे मुलाकातें होती रहेंगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। एंजॉय your chicken की nahari.